सरकार लाग हुपाई कर लेकिन इस्थानी अधिकारी कर्मिचारी अपनी आदवतों से बाज नहीं आते और अपनी कारी के प्रती निरंतर लापरवाही करते नजर आ रहे हैं उस लापरवाही का खाम्याजा गरीब जनता को भोगना पड़ता है ऐसे कर्मचारियों के प्रती ना तो किसी राजनीता का ध्यान है और ना ही विभागों में बैटके वरिष्ट अधिकारियों का जिससे गरीब जनता को शाषन का लाब में सके ऐसा ही दिल को धहलाने वाला मामला प्रात्मिक स्वासिकेंद राम टोरिया के सामने आया है जब सोंबार को शाम करीब 6 बजे बड़ा मलरा सामिदाई स्वासिकेंद प्रभारी B.M.O. डॉक्टर हरी गोविन राजपूद की टीम द्वारा प्रात्मिक स्वासिकेंद का निरिक्षर किया गया लेकिन उस समय प्रात्मिक स्वासिकेंद ताले में कहत था जब निशासन द्वारा जनते की सुविधा हेतू दो डॉक्टर सहित दस स्टाप तैनात है लेकिन अस्पताल परिसर में एक भी उपस्षित नहीं पाए गये मोखे से ही प्रभारी BM के द्वारा BMU हेमत मरयया को अवगत कराए गए जिस पर लापरवाही कर्मचारों पर कारी के प्रति लापरवाही बरतने पर धरक गए और मोखे पर ही ग्रामवासियों के सामने पंज नमा बनाने के लिए कहा गया वही होनी को कॉन डाल सकता है और उसी वक्त प्रसव वेदना से तरपती हुई एक महिला अस्पताल बहुची परिसर में आकर कहार ने लगी लेकिन मौके पर गर्भबती महिला के लिए किसी प्रकार की कोई सुविधा नहीं मिली और महिला ने अस्पताल परिसर के सामने ही नवजाद पच्चे को जन में द करता है या फिर ऐसे लापरवाही कर्मचाले को टंडित करता है तो मैंने पाया कि यहां अस्पताल का मतलब ताला लगा हुगा मिला था ठीक है तो मैंने अधर उधर देखा तब भी मतलब यहां मतलब कोई नहीं था लेकिन उसी समय मतलब गया तो फिर दिलेवरी भी आई अब तो मैंने डिलेवी लेकर नहीं भी अधर बाहर थी ठीक है तो इसे हमने शिश्टर को बुलाया तो पर अंदर करवा गी जलेवी हमने करवाई लेगे बच्चा और जच्चा बच्चा दोनों सही है जो लाबर वाए लोग है उनकी ख़लाब कारवाही मतलब की जाएगी बच्चा बाइण वाइट